नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Chartmojo के इस नई वीडियो में। और जो फ्राइडे के दिन मार्केट देखने मिला हमें, वहाँ पे हमें एक अच्छी अपसाइड तेजी देखने मिली, ओके। और जैसा एक्सपेक्ट हम कर रहे थे कि थोड़ा म्यूटेड रहेगा, लेकिन हमने देखा टू our surprise कि मार्केट के अंदर काफ़ी तेजी बनी, ठीक है। हमने Bank Nifty के अंदर ऊपर जाने की आशा भी नहीं लग रही थी, okay, in our previous video जो हम डिस्कस कर रहे थे। ओवरऑल उतना मतलब न्यूट्रल लग रहा था मार्केट ओवरऑल जो संकेत आ रहे थे, बट फ्राइडे के दिन की जो तेजी बनी है उससे डेफिनेटली थोड़ा रुझान अब सुधरेगा और अब अपसाइड का जो है थोड़ा सा हम बायस लेके चलेंगे, ज़्यादा नहीं। आ, एक ही कैंडल बनी है, अभी फॉलो अप कैंडल आना बाकी है। अभी आप देखेंगे ये जो Nifty का चार्ट दिख रहा है आपको स्क्रीन पे, जैसे कि मैं बताता था आपको कि यहाँ पे ये जो फॉलिंग रेजिस्टेंस लाइन है इसके ऊपर की क्लोजिंग, ठीक है, इसके ऊपर की क्लोजिंग नहीं मिल रही। हमने देखा कि ये जो कैंडल बनी इधर, फर्स्ट कैंडल मैंने एरो मार्क किया, ये ऊपर तो जरूर खुली गैप अप के साथ, बट नीचे बंद हुई। नेक्स्ट हम देखते हैं सिमिलर हुआ इंसिडेंट, यहाँ पे ऊपर गैप अप, फिर नियर अबाउट लाइन पे नेक्स्ट कैंडल के ऊपर थी, लाइन के ऊपर थी ये कैंडल, बट बंद हुई ऑलमोस्ट एट 19,225 230 लेवल, ओके। अब ये कैंडल जो बनी है it is engulfing, और या फिर एनगल्फिंग टर्म यूज नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे थोड़ा गैप डाउन नहीं मिला है in this green candle, okay. तो what we can say कि एक बार के लिए जो क्लोजिंग मिली है वो ये फॉलिंग रेजिस्टेंस लाइन के ऊपर मिली है। अभी आपको कई लोग को ये डाउट होगा कि सर हम ऐसे लाइन कैसे मार सकते हैं क्योंकि हमें इधर कैंडल मिली है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो लाइन थी पहले से ही हम देख रहे थे, इसको ट्रैक कर रहे थे, और अभी अगर आपको कैंडल स्टिक में कंफ्यूजन होता है समझने के लिए प्राइस एक्शन, तो आप क्या कर सकते हो, एक बार के लिए आप कैंडल में जाके, ठीक है, यहाँ पे लाइन चार्ट करिए। अब देखो आपको ये दिख जाएगा कि टच पॉइंट्स पे आपको सेलिंग दिखाई दे रही थी, ठीक है, और अब फाइनली इस लाइन के ऊपर हम चले गए हैं। तो आप अगर चार्ट्स को प्रैक्टिस करोगे तो आपको ये चीज मिलेगी, लेकिन हाँ इसको ज्यादा कंफ्यूजन की तरह नहीं लेना है, ओके। अभी मार्केट के आने वाले सेशन के लिए 19,500 का वेट करना चाहिए। 19,500 के बाद हमें 19,575 और 19,650 ये जो दो स्विंग्स हाई है वहां तक का एक इसके अंदर अनुमान बन सकता है कि एक बार मार्केट जाए उधर। और शॉर्ट करने के लिए अगर गैप डाउन खुलता है मार्केट में तो अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि देखो यहाँ पे ना चॉपीनेस के ज्यादा आसार बन जाएंगे, ठीक है। तो शॉर्ट जो फ्रेश बनानी चाहिए एक अच्छी स्विंग के लिए इंट्राडे के अंदर वो 19,225, ओके, इसके नीचे बनानी चाहिए, और 19,150 और 19,100 ये लेवल के लिए अटेम्प्ट किया जा सकता है अगर वो लेवल ब्रीच होंगे तो, okay. Coming to the bank Nifty part, जैसे कि मैं बता रहा था कि Bank Nifty में लग नहीं रहा था कि ये ऊपर जाएगा, आ, हम जो सोच रहे थे उसके अपोजिट ही हुआ, जो इंडाइसेस में हम जैसा सोच रहे थे अपने थर्सडे के वीडियो में। और आ, Bank Nifty के अंदर भी अच्छी तेजी थी। यहाँ पे क्या करना चाहिए हमें, एक बार के लिए मैं Nifty पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करना चाहूँगा, बिकॉज हमने देखा आईटी काउंटर भी थोड़े एक्टिव हो रहे हैं, ओके, मेटल काउंटर भी एक्टिव हुए हैं, बट बैंकिंग आई थिंक जब आईटी काउंटर एक्टिव होते हैं तो आप अगर हिस्टोरिकल एनालिसिस करोगे आपको दिखेगा कि बैंकिंग आईटी अधिकतर साथ में नहीं चलते हैं, बहुत रेयरली दिखेगा। तो अगर आईटी एक बार मूव दिखाना चाहेगा तो बैंकिंग थोड़ा सबड्यूड हो सकता है। अभी इस केस में जो ब्रेकआउट का लेवल बन के आता है, ठीक है, आ, तेजी जिसमें हम देखेंगे, क्योंकि Bank Nifty पे रेजिस्टेंस भी काफ़ी सारे हैं जस्ट लाइक Nifty. एक बार के लिए अगर Bank Nifty में कंपल्सिव ट्रेड करनी है तो 44,650 का वेट करना चाहिए। ये लेवल ब्रीच होने के बाद एक बार के लिए 44,900 और 45 के यहाँ तक का ही मैं एक बार लेवल देखना चाहूँगा in Bank Nifty. On the lower side again अगर कोई गैप डाउन ओपनिंग होती है मार्केट के अंदर तो इट्स बेटर टू अवॉइड, क्योंकि चॉपीनेस है चार्ट के अंदर, साइडवेज में हम फंसे हुए हैं। क्लीन ब्रेकडाउन हमें अभी 43,800 के नीचे मिलेगा, बट उसके बाद भी एक छोटा लेवल है 43,600 और 43,500, ओके। तो it's better to shift focus toward the counters या फिर Nifty की तरफ हम देख सकते हैं। अभी अगर मैं यूएस का चार्ट देखूं तो कल यूएस के सेशन नहीं रहेंगे, कल हॉलीडे है यूएस के मार्केट में, लेकिन यूएस के जो फ्यूचर्स हैं वो चलते हैं। यूएस के फ्यूचर हो गए, डैक्स के फ्यूचर हो गए, ठीक है, वहाँ पे ऐसा हॉलीडे से फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि ये इंटरनेशनली ट्रेड होते हैं। तो ये जो फ्यूचर्स हैं वो एक्टिव रहेंगे तो उसे हम ट्रैक कर सकते हैं। डाउ का overall chart structure is okay, एक फॉलो ब्रेकआउट हुआ है थर्टी फोर छः सौ में, जो कि एक रेजिस्टेंस बनता हुआ दिखाई दे रहा था, उसका ब्रीच मिला है। अभी फॉलो अप बाइंग भी मिली है। लेट्स सी यहाँ से मतलब किस डायरेक्शन में तेजी पकड़ता है या मंदी पकड़ता है, ठीक है। ओवरऑल चार्ट देख के ऐसा लग रहा है कि फिलहाल न्यूट्रली अब इसे कंसिडर करेंगे, क्योंकि फॉलो अप के बाद सेलिंग की कैंडल बनी है, बट अटेम्प्ट हुआ है next day to give a pull back. अभी देखेंगे ट्यूसडे को कि कैसा रिएक्ट करेगा डाउ का डाउ, ओके। अभी मैं डी एक्स वाई देखता हूं तो वहां पे हमें दिखाई देता है कि एक रिटेस्ट हो रहा है, रिटेस्ट के बाद वापस से डी एक्स वाई एक बार ट्राई कर रहा है टू गिव अ ब्रेकआउट। तो यहाँ पे हम नजर रखेंगे 106 का लेवल है इंपॉर्टेंट, 105.5, जो कि ये सबसे मेजर स्विंग हाई है ओवरऑल। ये जो साइडवेज कंसोलिडेशन चला है, अभी एक साल होने आ जाएगा इस कंसोलिडेशन को, तो 105.5 की ये जो लेवल है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है। अभी मैं अगर ब्रेंट देखता हूं तो ब्रेंट ने सरप्राइजिंगली दो दिन के अंदर काफ़ी एक अच्छा मूव दिखाया है, ओके। अब ये मूव कहाँ तक चल सकता है, अगर हम टेक्निकली देखें तो इसके अंदर एक ब्रेकआउट दिखाई दे रहा है, ओके। कई लोग इसे सी एन एच भी बोल सकते हैं, सर देखो साइडवेज में एक, बट अधिकतर ये एक साइडवेज में सी एन एच की तरह दिखाई देगा आपको। सेकंड, आपको एक, मैं इधर एक लाइन अगर खींचूंगा तो सिमिलरली एक ब्रेकआउट भी दिखाई दे सकता है, एक रेक्टेंगल टाइप फॉर्मेशन बना बॉटम पे।
ओवरऑल आप इसे पेनेंट की तरह भी ले सकते हो, ठीक है। अब पेनेंट का आपको स्विंग कैसे मिलेंगे till here, okay, like this. और जो पेनेंट का जो टारगेट आता है नियर अबाउट ninety nine, ninety three, ninety four के आसपास बनेगा अगर हम कैलकुलेट करके करेंगे तो। तो एक पेनेंट पैटर्न भी इसके अंदर दिखाई देता है। तो overall Brent I think so थोड़ी तेजी पकड़ेगा अभी, हो सकता है एक आधा कैंडल डोजी कैंडल बन जाए नियर अबाउट 90 लेवल, एक अच्छा साइकोलॉजिकल लेवल भी है अगर हमें एक बड़ी कैंडल नहीं बन, बनते हुए दिखाई देती। हो सकता है डोजी कैंडल बन के या थोड़ा साइडवेज होके फिर ऊपर चले जाए। तो एक बार के लिए अगर हम इसके एग्जैक्ट लेवल निकालना चाहे, ओके, तो हम फिलहाल इसे एज अ पेनेंट स्ट्रक्चर देखते हुए इसके टारगेट प्लॉट करते हैं। इसके टारगेट निकल के आते हैं नियर अबाउट 91.27, ओके, बट मैं 93 94 इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि एक बार यहाँ तक जाएगा, ओके, तो इसके ये एक साल की कंसोलिडेशन का भी ब्रेकआउट हो जाएगा और उस वजह से 93 94 के लेवल तक एक बार के लिए हम इसमें ब्रेंट में मूव आते हुए देख पाएंगे। अब DXY ऊपर है, ब्रेंट ऊपर है, ओके, और डाउ में सेशन बन रहेगा तो डाउ फ्यूचर से क्यूज आएंगे हमें, थोड़ा बहुत हम कॉशियस रह सकते हैं, ठीक है। फिलहाल फ्राइडे के दिन जो तेजी बनी है वो काफ़ी हम देख सकते हैं अलग अलग सेक्टर में भी बनी है, ठीक है। BHEL के अंदर तेजी थी, उसके बाद मेटल काउंटर के अंदर तेजी थी, NMDC और बाकी काउंटर अगर हम देखते हैं तो। और ओवरऑल अगर हम थोड़े IT counter देखते हैं उनके अंदर भी तेजी बनी थी, ओके। इसके अलावा हम देख सकते हैं कि जो आइडिया का काउंट, आइडिया जो लेगार्ड रहता था, ठीक है, उसके अंदर भी तेजी दिखाई दी है, सीमेंट के अंदर, तो थोड़ा डाइवर्स सेक्टर में हुई है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एक दो सेक्टर चले हैं। इस वजह से अब हम क्या करेंगे, हम थोड़ा एक बार के लिए रिवर्सल प्ले आउट करना चाहेंगे क्योंकि ब्रॉड बेस्ड बाइंग हुई है मार्केट के अंदर, अलग अलग डिफरेंट सेक्टर के अंदर हुई है, ऐसा नहीं है कि एक दो सेक्टर को टारगेट किया है। इस वजह से थोड़ा रिवर्सल प्ले करते हैं, देखते हैं कि मार्केट किस हिसाब से ओपन होगा, क्योंकि थोड़े जो मैक्रो फैक्टर हैं वहाँ पे थोड़ा एक बार कॉशियस बन सकता है माहौल अगर ऐसे ही DXY और ब्रेंट ऊपर बढ़ता गया तो। अभी हम देखते हैं कि एक बार पॉलीकैब डिस्कस किया था, वहाँ पे हमें एक अपसाइड मूव आ गई है, आ, ये ब्रेकआउट मिला है, डेफिनेटली एक छोटी मूव थी कंसिडरिंग दी जिस हिसाब से मार्केट था, बट आ, इसके बाद हम देख सकते हैं कि बीओ रिटेस्ट के बाद भी जो इसका स्विंग हाई था वो भी ब्रीच किया है, तो आने वाले टाइम में दो से तीन दिन में डेफिनेटली मेरे को लगता है कि एक बार के लिए अपसाइड मूव मिलनी चाहिए। और इंडिगो का अगर चार्ट देखें तो इसमें एक जस्ट ब्रीच का अटेम्प्ट है, 2400 का जो लेवल है, 2405 2400 का जो लेवल निकल के आता है वो एक बार ब्रीच हो जाए तो डेफिनेटली इसके अंदर एक डाउन साइड की मूव देखने मिल सकती है सच, क्योंकि डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बना है। अभी नेक्स्ट जो मैं दो काउंटर देखता हूं वो है IRCTC। अभी ये थोड़ा अनकॉमन है कि आपको राइजिंग वेज एक बॉटम टाइप स्ट्रक्चर में मिल जाए। अधिकतर ये राइजिंग वेज जो देखते हैं हम वो एक ट्रेंड के बाद देखते हैं, लाइक दिस, ऐसा ट्रेंड है और फिर आपका राइजिंग वेज बन रहा है, ओके। तो ये बेसिकली इसलिए ऐसा देखते हैं कि आपका ट्रेंड बना काफ़ी अच्छा और उसके बाद राइजिंग वेज बना, मतलब यहाँ पे एक रिवर्सल का संकेत है। यहाँ पे सेलर्स जो हैं वो इस अपसाइड डायरेक्शन को स्लो कर रहे हैं और जब ब्रीच होता है तो ये जो राइजिंग वेज का जो सपोर्ट रेजिस्टेंस का डिस्टेंस होता है उस हिसाब से टारगेट निकलता है। लेकिन ये जो राइजिंग वेज दिख रहा है हमें एक अनयूजुअल जगह पे दिखता है, ओके, और ये एक बॉटम पे दिख रहा है, बट मैं इसमें इंटरेस्टेड इसलिए हूँ क्योंकि इसके अंदर गैप्स हैं और जो फर्स्ट गैप था वो हमें फ्राइडे फिल होते हुए दिखाई दिया। See this is the first gap, और ये एक कंटिन्यूएशन गैप था और ये वाला जो था एक ब्रेक अवे गैप था। तो अभी इसके अंदर ऐसा लगता है कि एक बार ब्रेक अवे गैप का लेवल जो निकल के आएगा 725 तक, वहां तक एक बार के लिए इसके अंदर मूव बननी चाहिए। तो आने वाले सेशन में 690 अगर ये ब्रीच करता है तो एक बार के लिए आई थिंक ये gap level filling process start हो जाएगा अगर 690 ब्रीच होता है आईआरसीटीसी में। ओके, अभी नेक्स्ट जो है वो है आईईएक्स। आईएक्स का अगर काउंटर देखें तो ये हमने ब्रॉडनिंग मेगाफोन पैटर्न के हिसाब से दिया था। यहाँ पे हमने बीडी लिखा था, breakdown as a BD, breakdown हो सकता है इसके अंदर अगर ये फॉलिंग सपोर्ट लाइन के नीचे जाए। यहाँ पे अटेम्प्ट थे इंट्राडे में डेफिनेटली, ओके, बट उसमें फॉलो अप सेलिंग कभी बनी नहीं, नेक्स्ट डे पे फॉलो अप सेलिंग कभी बनी नहीं, ठीक है, इंट्राडे के बाद। अपार्ट फ्रॉम डैट इसमें एक रिवर्सल आया और रिवर्सल आने के बाद हम देख सकते हैं कि there is a gap, okay. तो अगर कल आने वाले सेशन में ये काउंटर 132 को ब्रीच करता है तो एक बार अपॉर्चुनिटी बन सकती है कि हम इसके अंदर 135, 136 ये दो लेवल पे गैप फिल हम होता हुआ देख पाए। ओके, तो ये चीज़ को हम ध्यान में रखेंगे। और गैप फिल होने के बाद अगर थोड़ा टाइम कंसोलिडेट करके गैप का लेवल भी ब्रीच करता है तो डेफिनेटली इसके अंदर और आगे भी मूव बन सकती है। ओके, तो ये दो लेवल, ये दो काउंटर हम रखेंगे अपने रेडार पे और दी मंडे। ओके, और ऐसे काफ़ी सारे काउंटर है वैसे जिन्होंने पाँच परसेंट छः परसेंट एफ एन ओ में मूव दिया है, चार परसेंट, बट हम ये दो सेट ऑफ काउंटर के साथ जाना चाहेंगे। इसमें गैप फिल की अपॉर्चुनिटी बनेगी in both IRCTC and IEX, तो उस हिसाब से एक थोड़ा सेफ टाइप प्ले कर पाएंगे। तो दोस्तों आई होप आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आता है तो ज़रूर लाइक करें, अगर नए हैं हमारे चैनल पे तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। Till then take care, I will meet you in our next video.